Indore दो नंबर से बीजेपी प्रत्याशी रमेश मेंदोला ने गोवर्धन पूजा कर चुनाव में जीत का आशीर्वाद मांगा। इस दौरान दादा दयालु ने पीएम मोदी के रोड शो को ऐतिहासिक बताया। देखिए ये खास रिपोर्ट। दो नंबर में दादा दयालु की गोवर्धन पूजा, गौ माता की पूजा कर लिया जीत का आशीर्वाद। बीस सालों से लगातार रमेश मेंदोला कर रहे गोवर्धन पूजा। चुनावी उत्सव में चर्चाओं में है दादा दयालु की गोवर्धन पूजा। मध्य प्रदेश के चुनावी उत्सव में दिवाली त्योहार ने चार चांद लगा दिए हैं। इंदौर दो नंबर में भाजपा प्रत्याशी रमेश मेंदोला ने हर साल की तरह इस साल भी धूमधाम से गोवर्धन पूजा का उत्सव मनाया। क्षेत्र के नंदानगर इलाके में दादा दयालु ने गौ माता को सजाया और फिर पूजा अर्चना कर जीत का आशीर्वाद मांगा। यह आयोजन ग्वालवंश यादव समाज द्वारा किया जाता है, जिसमें दादा दयालु मुख्य रूप से मौजूद रहते हैं। बीस सालों से दादा दयालु इस परंपरा को निभाते आ रहे हैं। रमेश मेंदोला ने इस दौरान प्रदेश की सुख समृद्धि की कामना की और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रोड शो को ऐतिहासिक बताया।
हाँ, आज नंदानगर में अरे हमारे अजय यादव जी और उनका पूरा परिवार गोवर्धन पूजा के माध्यम से माँ गौ माता की सेवा करते हैं, उनकी पूजा करते हैं, उनको सजाते हैं, धजाते हैं और बड़ा जुलूस निकालते हैं। और ये काफ़ी लंबे समय से ये गोवर्धन पूजा का पूजा करते हैं और पूरे मतलब ये नंदानगर में एक माहौल मतलब बना रहता है गोवर्धन पूजा का। तो मैं अजय यादव जी और उनकी पूरे परिवार को धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने अपनी परंपराओं को जीवित रखा और शहर में, गांव में मनती है पर शहर में भी यादव परिवार द्वारा इतना अच्छा आयोजन किया जाता है। मैं उनके लिए बहुत बहुत उनको बधाई देता हूँ, धन्यवाद भी देता हूँ और बहुत अच्छा आयोजन। हाँ, बहुत अच्छा सो रहा। मोदी जी का के आज जन दर्शन उनकी यात्रा निकली और खूब लोग आए, खूब लोगों ने उनको आशीर्वाद भी दिए।
गौरतलब है कि दो नंबर से भाजपा प्रत्याशी रमेश मेंदोला एक बार फिर जीत का इतिहास बनाने के लिए क्षेत्र में लगातार लोगों के बीच पहुंच रहे हैं और दीपोत्सव के पर्व ने उनके जनसंपर्क की गति को दोगुना कर दिया है। Bureau report, M P news, Indore.
एमपी के आदिवासियों के मन में मोदी, क्योंकि पांच लाख आदिवासी महिलाओं का सपना हुआ साकार। रुपए पांच सौ करोड़ की आर्थिक मदद से फैलाया अपना कारोबार। बीस वर्षों में विकास अपार, फिर इस बार भाजपा सरकार। संकल्प लेने के लिए सात शून्य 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 दो तीन शून्य दो तीन शून्य पर मिस्ड कॉल करें।